Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ वैकेंसीज़ के बारे में और ये जो वैकेंसीज़ हैं आपकी बेसिकली ये पेड इंटर्नशिप है, तो ये आपका government of institute of Aurangabad की तरफ से निकाला गया है। अब ये क्या-क्या है, कहाँ पर ये इंटर्नशिप होगी, पूरी डिटेलिंग इसमें हम जान लेते हैं। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो आपका पेड इंटर्नशिप है ये फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए भी है, ठीक है। तो अभी इसकी जो पूरी इन्फॉर्मेशन है वहाँ पर चलते हैं और उसको डिटेलिंग में समझ लेते हैं। तो यहाँ पर अभी हम आ चुके हैं इसकी जो नोटिफिकेशन आई है वहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट्स हैं जो अप्लाई कर सकते हैं, तो ये बेसिकली ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट करे गए हैं जितने भी बीएससी के कैंडिडेट्स हैं और जितने भी masters forensic science, BSc forensic science and MSc forensic science, जिन्होंने अपना बैचलर्स या मास्टर्स 2020 से 2021 वाला जो एकेडमिक ईयर है उसमें कंप्लीट किया है, तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर एक कंडीशन और है कि सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने अपना बीएससी, एमएससी forensic science दोनों ही या एक भी अगर बीएससी forensic science है या फिर एमएससी forensic science है, वो उनका जो है 2020-2021 का जो एकेडमिक ईयर है उसमें कंप्लीट होने के साथ-साथ उनका जो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन है वो government institute of forensic science Aurangabad में ही होना चाहिए। तो अगर ऐसा है तो वही कैंडिडेट्स इस पेड इंटर्नशिप के लिए एप्लीकेबल होंगे। अब ये जो पेड इंटर्नशिप है ये वेरियस एफएसएल जो हैं directorate of forensic science laboratories के अंडर जो कि मुंबई में है, वहाँ पर ये पेड इंटर्नशिप कराई जानी है। अभी ये बेसिकली जो इंटर्नशिप है ये 1 ईयर के ड्यूरेशन के लिए है। यहाँ पर जो आपको रिम्यूनरेशन दिया जाएगा वो बेसिकली 15,000 का रहेगा मास्टर्स के कैंडिडेट्स के लिए और 10,000 का रहेगा जो बैचलर्स के कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए। यहाँ पर बेसिकली जो सिलेक्शन होगा वो जो उनका एप्लीकेशन रहेगा उसके बेस पर जो भी उनकी डिटेलिंग है वहाँ पर उसका उसके बेस पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। और यहाँ पर जो 50 पास आउट स्टूडेंट्स होंगे from government institute of forensic science Aurangabad, उनको सिलेक्ट किया जाएगा इस इंटर्नशिप के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ें बहुत ज़रूरी है कि आपका बीएससी या फिर एमएससी अगर आपने forensic science में कर रखा है तो वो आपका एकेडमिक ईयर 2020-21 में कंप्लीट होना चाहिए। दूसरी चीज़ जो कंप्लीट होगा आपका बैचलर्स या मास्टर्स वो government of government institute of forensic science Aurangabad से कंप्लीट होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर कुछ यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे रखी है। बेसिकली जो इंस्टीट्यूट है वो directorate of forensic science laboratory को फैसिलिटेट करेगा मुंबई में, यहाँ पर आपका इंटर्नशिप कराई जानी है। और ये बेसिकली जो फाइनल डिसीजन होगा किस तरह से सिलेक्शन होना है इंटर्नशिप के लिए, वो जो आपकी डायरेक्टर जनरल हैं legal and technical DFSL Mumbai, उनकी तरफ से लिया जाएगा। स्टूडेंट्स जो कि सिलेक्ट कर लिए जाएंगे इंटर्नशिप के लिए, उनको अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा और इसके साथ में antecedents from the local police station of his और हर रेजिडेंस, तो बेसिकली उनको रेजिडेंस का भी प्रूफ देना पड़ेगा। और उसके अलावा वहाँ पर एक हंड्रेड रुपीज़ के स्टैम्प पेपर पे आपसे कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करवाया जाएगा कि वन ईयर का आप कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर कर रहे हैं, वन ईयर की आपकी इंटर्नशिप होने वाली है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं। तो ये जो इंटर्नशिप है भले ही वन मंथ की है, लेकिन ये आपका वन मंथ का आपका एक्सपीरियंस में काउंट कर लिया जाएगा। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने बैचलर्स या मास्टर्स अभी रिसेंटली कंप्लीट किया है और government of institute of forensic science Aurangabad से किया है। तो काफ़ी अच्छी न्यूज़ है ये। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये भी है कि जो रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट है वो है यहाँ पर ट्वेल्थ फरवरी। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे, बेसिकली आज ही इसकी लास्ट डेट है। और यहाँ पर इसकी लिंक मैं यहाँ पर आपको दे दूँगी, जो मैं वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन रहेगा वहाँ पर आपको मिल जाएगा। बेसिकली जो कमेंट सेक्शन रहता है वहाँ पर आपको पिन मिल जाएगा। उसके अलावा जो हमारा टेलीग्राम है वहाँ पर भी ये आपको अवेलेबल मिल जाएगा। तो इसको अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ज़रूर से टाइमली अप्लाई कर दीजिएगा। बेसिकली आज ही इसकी लास्ट डेट है, तो जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसको फॉर्म को फिल कर दीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। आज लास्ट डेट है तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा। सारी इन्फॉर्मेशन किस तरह से अप्लाई करना है, कहाँ पे लिंक आपको अवेलेबल होगी, वो सब कुछ आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके अलावा जो इस वीडियो का कमेंट सेक्शन है वहाँ पर आपको पिन भी मिल जाएगा, नोट आपको लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से डायरेक्टली जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि जिन भी स्टूडेंट्स को इसके बारे में नहीं पता है तो वो लोग इसको जान सकें और टाइमली इस फॉर्म को फिल कर सकें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे और शेयर करना तो मस्ट है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.